हेलो लर्नर्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are doing great. आज हम लोग RO exam के लिए इम्पोर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और इसमें हम लोग eyedrishti जो मैगजीन है वहाँ से इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन को कवर करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम लोग नेशनल न्यूज़ को डिस्कस करेंगे, जिसमें सबसे पहला है कि वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कब किया गया है? तो ये किया गया है 10 से 12 जनवरी 2024 को। और ये इसका कौन सा एडिशन था, मतलब कि कौन सा संस्करण था? तो ये इसका 10वां संस्करण था। नेक्स्ट हम बात करेंगे पश्चिम बंगाल सरकार ने किस दिन को राज्य दिवस मतलब कि पश्चिम बंगाल स्थापना दिवस के रूप में मनाने के लिए अधिसूचना जारी की है, कब जारी की थी? तो ये फर्स्ट जनवरी 2024 को जारी की थी। तो इसमें हो जाएगा पोइला वैशाख को, और ये होता है बंगाली का नव वर्ष का प्रथम दिन। नेक्स्ट है पश्चिम बंगाल सरकार ने किस गीत को राज्य गीत के रूप में अधिसूचित किया है, मतलब कि पश्चिम बंगाल का स्टेट सॉन्ग तो कौन होगा? तो ये होगा बांग्लार माटी बंगलार जल। नेक्स्ट बात करेंगे हम केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन यानी कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट घोषित किया है फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को? तो ये क्या है सूरत के हवाई अड्डे को, जो कि गुजरात में है। नेक्स्ट है भारत का पहला, बहुत महत्वपूर्ण है, इंडिया का पहला, पहली महिला, ये सभी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है RO exam के लिए। तो भारत का पहला पूर्णता इंटीग्रेटेड स्कूल ऑफ सस्टेनेबिलिटी कहाँ लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है आईआईटी कानपुर में। किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इसमें Kotak Mahindra bank plus IIT Kanpur की साझेदारी के द्वारा लॉन्च किया गया है पूर्णता integrated school of sustainability. Next है कैश फॉर क्वेरी घोटाले मामले में संलिप्तता के कारण किस सांसद को लोकसभा से अयोग्य घोषित किया गया है? तो ये किया गया है महुआ मोइत्रा को। कहाँ की हैं ये? तो ये पश्चिम बंगाल की हैं। कहाँ की हैं ये? तो ये पश्चिम बंगाल की लोकसभा सीट कृष्णानगर से थी। किस पार्टी से थी? तो ये थी अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस। नेक्स्ट बात करेंगे किसके द्वारा क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट बहुत महत्वपूर्ण है। तो क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट जारी की जाती है किसके द्वारा? तो ये की जाती है राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा। और इस रिपोर्ट के अनुसार प्रति लाख जनसंख्या पर अपराध दर वर्ष 2021 के 445.9 से घटकर 2022 में कितनी हो गई है? तो ये हो गई है 422.5। इसी रिपोर्ट के अंतर्गत बताया गया कि प्रति लाख जनसंख्या पर सबसे कम अपराध किस महानगर में दर्ज किए गए हैं? तो ये दर्ज किया गया है कोलकाता में।
नेक्स्ट है, वर्ल्ड का पहला है, बहुत महत्वपूर्ण है, स्टार लगा लीजिए इसको कि विश्व के पहले पोर्टेबल अस्पताल का अनावरण किया गया है। कहाँ किया गया है? गुरुग्राम, हरियाणा में। कब किया गया है? सेकेंड दिसंबर को। इस हॉस्पिटल का नाम क्या होगा? तो ये होगा आरोग्य मैत्री एंड क्यूब। और इसका निर्माण किस परियोजना के तहत किया गया है? तो ये किया गया है भीष्म परियोजना के तहत। विश्व का पहला है पोर्टेबल हॉस्पिटल है, याद रखिएगा कहाँ पे है? गुरुग्राम। किस नाम से किया गया है? आरोग्य मैत्री एंड क्यूब के द्वारा। किस परियोजना के तहत? भीष्म परियोजना के तहत। नेक्स्ट हम बात करेंगे केंद्रीय मंत्रिमंडल ने विशेष रूप से संवेदनशील जनजातियों के लिए किस योजना को मंजूरी दी है? नवंबर 2023 में दी है। तो ये होगा पीएम जनमन। क्या? पीएम जनमन। इसका फुल फॉर्म क्या होगा? तो ये होगा प्रधानमंत्री जन से क्या? जनजाति आदिवासी, मन से क्या? महाअभियान। तो हो जाएगा पूरा नाम पीएम प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान। तो आदिवासियों के लिए न्याय के लिए चलाया गया महाअभियान, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है द हम्प. क्या है? द हम्प नामक द्वितीय विश्व युद्ध संग्रहालय है यह। तो सबसे पहले तो पूछा जा सकता है ऑप्शन में देखें कि द हम्प है क्या, तो ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर संग्रहालय है। इसका उद्घाटन किया गया है। कहाँ किया गया है? अरुणाचल प्रदेश के पासी घाट में। अच्छा, अरुणाचल प्रदेश से हम लोग बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में पहाड़ियाँ मिलती हैं। कौन कौन सी पहाड़ियाँ मिलती हैं? महत्वपूर्ण है, इनको याद रखिएगा। तो यहाँ पे मिलती है डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी, कांगटो भी मिलता है जो कि अरुणाचल प्रदेश का हाईएस्ट पीक है। साथ ही क्या मिलता है? नामचा बरवा मिलता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस समूह को ड्रोन उपलब्ध कराने से संबंधित एक योजना को मंजूरी दी है? तो ये हो जाएगा महिला स्वयं सहायता समूहों को। नेक्स्ट है दस हजारवें, तो कौन सा है? दस हजारवां जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया गया। कहाँ पे? एम्स देवघर जो कि झारखंड में है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Ayushman Bharat health and wellness centre, तो इसका नाम चेंज किया गया है। क्या किया गया है? तो इसका नाम किया गया है आयुष्मान व आरोग्य मंदिर। बहुत महत्वपूर्ण है, कोई भी नाम चेंज किया जाता है, विश्व का पहला, भारत का पहला, बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। काशी तमिल संगमम, इसका दूसरा चरण आयोजित किया गया। कब किया गया और कहाँ किया गया? तो किया गया है सत्रह से तीस दिसंबर को। कहाँ किया गया है? वाराणसी में किया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे गुजरात ने, गुजरात ने किस मछली को राज्य मछली घोषित किया है? तो हो जाएगी घोल मछली। अच्छा, यूपी की बात करें तो यूपी ने अपना एक्वेटिक एनिमल किसे घोषित किया गया है? तो वो किया गया है डॉल्फिन को, तो वो याद रखिएगा। नेक्स्ट है किस राज्य के रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन को संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन यानी कि डब्ल्यू टी ओ की ग्लोबल केस स्टडी लिस्ट में शामिल किया गया है? तो ये हो जाएगा केरल। बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन है किसी स्टेट का जिसे संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन के द्वारा ग्लोबल केस स्टडी लिस्ट में शामिल किया गया है।
नेक्स्ट है, विश्व का पहला है, बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, थ्री डी प्रिंटेड मंदिर है, इसका अनावरण किया गया है सिद्धिपेट तेलंगाना में, कब? 22 नवंबर 2023 को। नेक्स्ट हम बात करेंगे साथी पोर्टल की। तो साथी पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय और आईआईटी कानपुर के द्वारा। इसका फुल फॉर्म क्या होगा? तो ये होगा S stand for self, A stand for assessment, T test and help for entrance exam. तो बेसिकली किसके लिए है ये? एंट्रेंस एग्जाम में हेल्प करने के लिए है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे अग्नि की। तो ये अग्नि पहल है, किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च की गई है? तो ये की गई है केंद्रीय आयुष मंत्रालय के द्वारा। यदि बात करें अग्नि है क्या, तो ये है अग्नि स्टैंड फॉर आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य पहल, तो इसीलिए इसे लॉन्च किया गया है केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट है, किस शहर से विकसित भारत संकल्प यात्रा, कौन सी विकसित भारत संकल्प यात्रा का शुभारंभ किया गया है? खूंटी झारखंड से। नेक्स्ट है, यूपी का है तो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, यूपी के द्वारा चलाई गई है हर बच्चे के लिए हर अधिकार, याद रखिएगा हर बच्चे के लिए हर अधिकार अभियान चलाया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। नेक्स्ट हम बात करेंगे city investment to innovate integrate and sustain 2.0, मतलब कि साइट्स 2.0 चैलेंज कहाँ लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है न्यू दिल्ली में। इसका पर्पज क्या है, उद्देश्य ये हो जाएगा जो एकीकृत अपशिष्ट प्रबंधन है उसके साथ चक्रीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना। नेक्स्ट बात करेंगे उत्तर प्रदेश से है, बहुत महत्वपूर्ण है, उत्तर प्रदेश का पहला भेड़ बकरी पालन प्रशिक्षण केंद्र का लोकार्पण किया गया कहाँ पे? तो ये किया गया है इटावा में। इटावा में हमें क्या मिलेगा? लायन सफारी देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का किस जिले में देश का सबसे बड़ा कन्या पूजन कार्यक्रम क्या था? शक्ति वंदन, तो नाम भी महत्वपूर्ण है। कहाँ आयोजन किया गया है? गोंडा में, 22 अक्टूबर को किया गया था। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पे चित्तौड़गढ़ राजस्थान दौरे पर किस ऐतिहासिक मंदिर का दौरा किया था? तो ये हो जाएगा सांवरिया सेठ मंदिर। तो ये मंदिर महत्वपूर्ण हो जाता है। तो यदि क्वेश्चन में आए कि सांवरिया सेठ मंदिर कहाँ है, तो ये है चित्तौड़गढ़ राजस्थान में। नेक्स्ट हम बात करेंगे आईएसओ की। तो आईएसओ प्रमाणन प्राप्त करने वाला भारत का पहला महिला थाना कहाँ स्थित है? तो ये है भोपाल एमपी में। नेक्स्ट है, देश की पहली है तो महत्वपूर्ण हो जाती है, देश की पहली है रैपिड रेल सेवा, तो इसका नाम दिया गया है, क्या नाम दिया गया है? नमो भारत। नेक्स्ट है, ऑपरेशंस बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, तो ऑपरेशन चक्र टू चलाया गया था, किसके द्वारा चलाया गया था? तो ये चलाया गया था सीबीआई के द्वारा चलाया गया था। किस लिए चलाया गया था? तो ये जो संगठित साइबर अपराध है उसके खिलाफ चलाया गया था सीबीआई के द्वारा ऑपरेशन चक्र टू। नेक्स्ट हम बात करेंगे गृह मंत्री अमित शाह ने किस शहर में सामऊ शहीद स्मारक एवं पुस्तकालय का उद्घाटन किया है? तो ये क्या है? गांधीनगर गुजरात में 15 अक्टूबर 2023 को किया गया है। यह स्मारक जो है, यह स्मारक जो है किस क्रांति से संबंधित है? तो ये संबंधित है 1850।
की क्रांति से। नेक्स्ट बात करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने युवा विकास के लिए किस नए सरकारी मंच को लॉन्च किया है? तो ये किया गया मेरा युवा भारत को। तो इसमें ये महत्वपूर्ण है कि किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। उत्तर प्रदेश का जलीय जीव किसे घोषित किया गया है? तो ये किया गया है गंगा डॉल्फिन को। नेक्स्ट हम बात करेंगे भारत का पहला है, बहुत महत्वपूर्ण है ये हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल कौन बना है? तो ये बना है तट मंदिर कहाँ का? तमिलनाडु का। तो देश का दूसरा राज्य जिसने जाति आधारित सर्वेक्षण कराने की घोषणा की है तो ये हो जाएगा राजस्थान। पहला कौन सा था? तो पहला था बिहार। नेक्स्ट हम बात करेंगे भारत की सबसे बड़ी है तो महत्वपूर्ण हो जाती है। तो भारत की सबसे बड़ी क्या है? पंप भंडारण परियोजना है। क्या है? पंप भंडारण परियोजना है। इसकी आधारशिला रखी गई है कहाँ पे? नीमच एमपी में। इसकी क्षमता क्या होगी? तो ये होगी 1440 मेगावाट की। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करेंगे अक्टूबर 2023 में बाढ़ आई थी जिसके कारण खबरों में रही थी दक्षिण लोहानक झील। तो ये किस स्टेट में है? तो ये है सिक्किम में। बहुत महत्वपूर्ण है, सिक्किम में है दक्षिण लोहानक झील। नेक्स्ट बात करेंगे विजयपुर औरैया फूलपुर पाइपलाइन, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है यूपी के लिए, अच्छे से इसको याद रखिएगा। ये विजयपुर औरैया फूलपुर पाइपलाइन को किसके द्वारा राष्ट्र को समर्पित किया गया है? तो ये किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। कब किया गया है? 5 अक्टूबर 2023 को। ये महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि ये है एमपी और यूपी के बीच में है, इसलिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण जाती है, क्योंकि औरैया और यू फूलपुर कहाँ है? यूपी में है। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण की। इसके दूसरे चरण के तहत कौन से स्टेट को 100 परसेंट ओ डी एफ प्लस का दर्जा दिया गया है? तो ये दिया गया है उत्तर प्रदेश को। स्टार लगा लीजिए इसमें, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट हम बात करेंगे पहला नीलगिरी तहर दिवस मनाया गया है कब? सेवन अक्टूबर को 2023 को। और ये नीलगिरी तहर कौन से स्टेट का राजकीय पशु है? तो ये है तमिलनाडु का। नेक्स्ट हम बात करेंगे पुराने संसद भवन को किस नाम से जाना जाता है? संविधान सदन को। कब से? नाइन सितंबर नाइनटीन सितंबर 2023। नेक्स्ट बहुत महत्वपूर्ण है आदि शंकराचार्य की स्टैचू ऑफ वननेस। तो सबसे पहले तो पूछा जा सकता है स्टैचू ऑफ वननेस किसकी है? तो ये है आदि शंकराचार्य से संबंधित है। इसका अनावरण किया गया है ओंकारेश्वर। ओंकारेश्वर कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट है आरक्षण से संबंधित है। नेक्स्ट है विधेयक से संबंधित है कि महिला आरक्षण विधेयक 2023 लोकसभा में पारित किया गया था। कब किया गया था? 20 सितंबर को। और राज्यसभा में कब पारित किया गया? तो ये किया गया है ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को। लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या है कि यह कौन सा संशोधन विधेयक बना है? तो ये बना है वन ट्वेंटी एट्थ, तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे सितंबर 2023 में किस पशु को खाद्य पशु के रूप में मान्यता दी गई है? तो ये हो जाएगा मिथुन को।
नेक्स्ट है विश्वकर्मा योजना बहुत महत्वपूर्ण है, तो केंद्र सरकार ने कारीगरों के लिए कौन सी योजना शुरू की है? विश्वकर्मा योजना। इसकी डेट बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा, सेवनटीन सितंबर को 2023 को। विश्व की किस सबसे बड़ी एम आई सी ई सुविधाओं में से एक का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उद्घाटन किया है? तो ये क्या है? यशोभूमि का। तो ये क्या है? यशोभूमि का। और यदि बात करें एम आई सी ई सुविधाओं का, इसका फुल फॉर्म क्या होगा? तो ये होगा meetings incentives conference and exhibition, मतलब कि बैठकें, प्रोत्साहन, सम्मेलन और प्रदर्शनियाँ। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पे एथिलीन क्रैकर परियोजना, क्या है एथिलीन क्रैकर परियोजना, इसकी आधारशिला रखी है? तो ये रखी है बीना रिफाइनरी एमपी में। यदि हम बात करें एथिलीन की, तो सिर्फ एथिलीन का प्रयोग किस लिए किया जाता है? इसका प्रयोग किया जाता है फलों को पकाने के लिए। किस राज्य ने राज्य की पहली सेवा क्षेत्र नीति को मंजूरी दी है? तो ये दी गई है उत्तराखंड के द्वारा। नेक्स्ट हम बात करेंगे भारतीय नौसेना के पूर्व सैनिकों और शहीदों के परिजनों के कल्याण के लिए कौन सा प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया प्रोजेक्ट नमन। तो क्वेश्चन आ सकता है प्रोजेक्ट नमन किससे संबंधित है? तो ये भारतीय सेना के ने तो ये भारतीय सेना के द्वारा शुरू किया गया है, जो पूर्व सैनिक और शहीद है उनके परिजनों से संबंधित है, याद रखिएगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जो उज्ज्वला योजना है इसको किस वर्ष तक विस्तारित करने की मंजूरी दी है? तो हो जाएगा 2025-26 तक। नेक्स्ट बात करेंगे स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में राष्ट्रीय स्तर पर 10 लाख से अधिक की आबादी पर तीन शहर कौन से होंगे? टॉप क्या है? इंदौर, आगरा सेकंड पर है, ठाणे जो कि मुंबई का है थर्ड पर है। नेक्स्ट है केंद्र सरकार ने उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखना क्या रखने को मंजूरी दी है? तो हो जाएगा शहीद captain Tushar Mahajan railway station. Next है उत्तर प्रदेश की किस नदी में जटायु क्रूज सेवा प्रारंभ की गई है? तो ये हो जाएगा सरयू नदी। और सरयू नदी के तट पर ही बसा है यूपी का कौन सा? अयोध्या शहर। उत्तर प्रदेश का पहला glass sky walk, glass sky walk है कहाँ बनाया जाएगा? चित्रकूट में। और आयुष्मान भव अभियान का उद्घाटन किया गया है कहाँ से? गांधीनगर गुजरात से किया गया है, वर्चुअली किया गया है।